आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि परतंत्र का विलोम शब्द क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले परतंत्र का अर्थ समझते हैं। परतंत्र का मतलब होता है जहाँ पर किसी दूसरे का तंत्र हो, यानी कि दूसरे का राज हो, यानी कि गुलाम या पराधीन, यानी कि जो आज़ाद नहीं होता उसे हम परतंत्र कहते हैं। तो परतंत्र का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है स्वतंत्र। स्वतंत्र मतलब जहाँ अपना स्वयं का खुद का तंत्र हो या खुद की आज़ादी हो, तो उसे हम स्वतंत्र कहते हैं, यानी कि जो फ्री हो या जो किसी के अधीन न हो। तो आइए अब हम परतंत्र और स्वतंत्र को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि परतंत्रता से मुक्ति पाने के लिए संघर्ष करना पड़ता है, या फिर आप कह सकते हैं कि परतंत्र व्यक्ति अपने निर्णय स्वयं नहीं ले सकता, या फिर आप कह सकते हैं कि भारत 1947 में स्वतंत्र हुआ, या फिर आप कह सकते हैं कि स्वतंत्र व्यक्ति अपने निर्णय स्वयं ले सकता है, यानी कि खुद ले सकता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।